हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका Suhana Ki Rasoi में। आज हम बनाएंगे अरबी के पत्तों की सब्जी की रेसिपी। बहुत ही ज़्यादा सुपर टेस्टी और ये डिलीशियस बनी है। अगर आप इसे एक बार बनाएंगे तो इसी सब्जी को आप बार बार बनाना पसंद करेंगे। बारिश के मौसम में बहुत ही आसानी से अरबी के पत्ते मिल जाते हैं और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है, तो आप इस मौसम में इसे ज़रूर बनाएं। सभी को ये अरबी की सब्जी की रेसिपी बेहद पसंद आने वाली है, तो वीडियो को आप इन तक ज़रूर देखें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आ जाए तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलें। अरबी के पत्तों की सब्जी बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर 250 ग्राम ये अरबी के पत्ते लिए हुए हैं, जिन्हें मैंने धोकर अच्छे से साफ कर लिया है। इसके बाद हमें करना क्या है, जो इसके पीछे ये नसें हैं मोटी वाली, इसे काट कर निकाल देना है, नहीं तो ये खाने में बहुत ही ज़्यादा कड़वी लगती है। तो इसे आप कैंची से या चाकू से काट कर हटा देंगे। इस तरह से इसे काट देंगे और इसके बाद जो छोटी पतली वाली नसें हैं उन्हें भी हम काट कर तैयार कर लेंगे। ये देखिए, इसके पीछे ये नसें, इन्हें हटा देंगे। इसके बाद इस तरह से इसे हम पतला पतला काट कर तैयार कर लेंगे। ये अरबी की सब्जी की रेसिपी मैं आपको एकदम नए तरीके से बनाकर दिखा रही हूँ। अगर आप इस तरह से बनाएंगे तो आपकी सब्जी कभी भी नहीं बिगड़ेगी। तो इस तरह से पत्तों को काट कर तैयार कर लिया है। अब इसमें ऐड कर देंगे 250 ग्राम ये बेसन है। 250 ग्राम मैंने यहाँ पर अरबी के पत्ते लिए हैं और 285 ग्राम इसमें बेसन भी मैंने ऐड किया है। 4 हरी मिर्च को ग्राइंड करके इसमें ऐड कर देंगे। 1 टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे और आधी टीस्पून गरम मसाला पाउडर ऐड करेंगे और आधी टीस्पून जीरा पाउडर भी इसमें ऐड कर देंगे। 50 ग्राम इसमें दही ऐड करेंगे, इससे जो अरबी की सब्जी का टेस्ट है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। आधी टीस्पून हल्दी पाउडर ऐड करेंगे। 1½ टीस्पून नमक भी ऐड करेंगे, तो नमक आप अपने स्वाद के अनुसार भी ले सकते हैं। अब इसमें ऐड कर देंगे 1 टीस्पून लाल मिर्च पाउडर। अब सारे मसालों को अच्छे से मिक्स करके तैयार कर लेंगे। आपको अजवाइन पसंद हो तो आधी टीस्पून हाथों में घिस करके इसमें अजवाइन भी ऐड कर दें। आपको यहाँ पानी बिल्कुल भी नहीं ऐड करना। ये देखिए, मैंने यहाँ पानी नहीं ऐड किया। पहले इस तरह से इसे अच्छे से मसल कर तैयार कर लेंगे। अगर ज़रूरत पड़े तो 3-4 टेबल स्पून पानी ऐड करें और इस तरह से इसका जो आटा है लगाकर तैयार कर लेंगे। झटपट बहुत ही आसानी से अरबी के पत्तों की सब्जी बन जाती है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। थाली में 3-4 टेबल स्पून तेल ऐड कर देंगे और आसानी से बेसन को साफ़ कर लेंगे, जिससे कि लगा हुआ गीला वाला बेसन आसानी से इस तरह से छूट जाए और आटे में अच्छे से मिक्स कर देंगे। हाथ में थोड़ा सा तेल लगा लेंगे। अरबी के पत्ते के पकौड़े बनाकर तैयार कर लेंगे ग्रेवी के लिए। इस तरह से आप छोटी सी एक लोई ले लें और हाथ में तेल लगाकर इस तरह से गोल गोल इसे घुमा देंगे। बहुत ही आसानी से ये अरबी के पत्ते के पकौड़े बन जाते हैं। इस तरह से आप हाथों की मदद से गोल गोल घुमाते जाएं। हाथों की मदद से लंबे आकार में बेलकर इसे तैयार कर लेंगे।
ये देखिए बहुत ही आसानी से ये बनकर तैयार हो गया है। तो इसको हमें भाप में पकाना होगा। इसे बनाने से पहले आपको एक कढ़ाई में एक गिलास पानी को बॉईल करने के लिए रख देना है। इसके अंदर मैंने एक स्टैंड रख दिया है और दूध वाली छन्नी को इसके ऊपर रख दिया है। तो इस तरह से ये रोल बनाकर छन्नी के ऊपर रख देंगे। अब इसे हम ढक देंगे और दूसरा भी बनाकर इसमें हम रख देंगे। तो इस तरह से इसे हम कवर कर देंगे। पहले बैच में मैंने यहाँ पर एक साथ 4 रोल को भापने के लिए रख दिया है 10 से 12 मिनट के लिए। 12 मिनट बाद ढक्कन हटाएंगे। अरबी के पत्तों के पकोड़े के रोल काफ़ी अच्छे से भाप में पक चुके हैं। इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। सारे रोल एक प्लेट में निकाल लेंगे और दूसरे रोल भी हम इस तरह से फ्राई कर लेंगे। रोल अच्छे से ठंडे होने के बाद इसके पकौड़े कट कर लेंगे। आधा आधा इंच के हम पकौड़े बनाकर तैयार कर लेंगे। तो इसी तरह से सारे रोल के हम पकौड़े कट करके तैयार करेंगे। ये देखिए अंदर से काफ़ी अच्छे से भाप में सिक चुके हैं और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो आप इसे फ्राई करके चाय के साथ भी ले सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी रेसिपी है। तो इसी तरह से सारे रोल बनाकर पकौड़े कट करके तैयार कर लेंगे। इसके बाद एक कढ़ाई में 4 टेबल स्पून तेल को गरम करेंगे और तेल गरम होने के बाद पकौड़ों को मीडियम फ्लेम पर फ्राई करेंगे। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारा चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और वीडियो को लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलें। अरबी के पत्तों के जो पकौड़े इन्हें मीडियम फ्लेम पर तब तक फ्राई कर लेंगे जब तक इसका कलर थोड़ा सा चेंज ना हो जाए। ये देखिए 4-5 मिनट में काफ़ी अच्छे से ये फ्राई हो चुके हैं, इनका कलर भी चेंज हो चुका है। तो इन्हें हम दूसरी प्लेट में निकाल लेंगे। अरबी के पत्तों की सब्जी की ग्रेवी बनाएंगे। 30 ml तेल को गरम करेंगे और इसमें आधी टीस्पून जीरा और आधी टीस्पून से कम मेथी के दाने ऐड करेंगे और मीडियम फ्लेम पर 1 से 1.5 मिनट अच्छे से फ्राई कर लेना है। 4 मीडियम साइज की प्याज लेकर उसमें 4 हरी मिर्च का इस तरह से पेस्ट बनाकर तेल में ऐड करेंगे और मीडियम फ्लेम पर प्याज को 4 से 5 मिनट अच्छे से फ्राई कर लेना है। 5 मिनट बाद इसमें 1 टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे और इसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे प्याज में। अदरक लहसुन के पेस्ट को मीडियम फ्लेम पर 1 से 1.5 मिनट फ्राई कर लेंगे। इसके बाद 2 मीडियम साइज़ के टमाटर का पेस्ट भी इसमें ऐड करेंगे और अच्छे से प्याज में मिक्स कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर टमाटर में अच्छा सा तेल छूटने तक फ्राई कर लेना है। टमाटर का पेस्ट फ्राई होने के बाद आधी टीस्पून हल्दी और 2 टीस्पून इसमें लाल मिर्च पाउडर और 2 टेबल स्पून धनिया पाउडर भी इसमें ऐड कर देंगे। 2 टीस्पून मैं इसमें नमक भी ऐड कर रही हूँ, तो नमक आप अपने स्वाद के अनुसार ऐड कर दें। आधी टीस्पून जीरे का पाउडर ऐड करेंगे। आधा कप पानी ऐड करके सारे मसालों में अच्छे से मिक्स कर देंगे। मीडियम फ्लेम पर मसालों में तेल छूटने तक फ्राई करेंगे। ढक्कन लगाकर कवर कर देंगे। मसाले अच्छे से फ्राई हो चुके, मसालों को दोबारा चलाएंगे। तो इस तरह से मसालों को आप अच्छे से फ्राई कर ले तो जो अरबी के पत्तों की सब्जी की ग्रेवी है वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो मसालों को आपको अच्छे से फ्राई करना। उसके बाद इसमें अरबी के पत्तों के पकौड़े ऐड कर देंगे फ्राई किए हुए।
इसे भी अच्छे से मिक्स करेंगे और मसालों के साथ मीडियम फ्लेम पर 1 से 2 मिनट फ्राई कर लेंगे। इसके बाद इसकी ग्रेवी बना लेंगे। इसकी ग्रेवी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 400 ml पानी ऐड कर दिया है। अरबी के पत्तों के जो पकौड़े हैं पानी काफ़ी अच्छे से सोख जाते हैं, तो पानी आप बिल्कुल कम ना ऐड करें। अब इसमें आधी टीस्पून नमक और ऐड कर देंगे और इसे भी अच्छे से मिक्स करेंगे। जब हल्का सा बॉयल आएगा तब इसको हम दोबारा चलाएंगे और मीडियम फ्लेम पर बहुत ज़्यादा नहीं, सिर्फ इसे 15 मिनट पका लेंगे। जब इसकी ग्रेवी थोड़ी सी गाढ़ी हो जाए तब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। सब्जी को पकते हुए 7-8 मिनट हो चुके, इसे हम थोड़ा सा चलाएंगे। मीडियम फ्लेम पर इसे 8 मिनट और पका लेंगे और इससे ज़्यादा इसे ना पकाएं क्योंकि सब्जी पकने के बाद और भी ज़्यादा गाढ़ी हो जाती है। ये देखिए यहाँ पर 15 मिनट हो चुके हैं टोटल सब्जी को पकते हुए। अब यहाँ पर हम गैस की फ्लेम को ऑफ करेंगे। बहुत ही कम टाइम पर अरबी के पत्तों की टेस्टी सब्जी बनकर तैयार है। आप इसे गर्मा गर्म नान, रोटी, पराठे, चावल किसी के साथ भी सर्व करें, सभी के साथ आपको ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगने वाली है। अब इसमें आधी टीस्पून गरम मसाला पाउडर और कटा हुआ फ्रेश हरा धनिया ऐड करेंगे और इसे गर्मा गर्म सर्व कर लेंगे। अगर आप भी हमारे इस बताए हुए तरीके से अरबी की सब्जी बनाएंगे तो सभी आपकी इस टेस्टी सब्जी की बहुत ही ज़्यादा तारीफ करेंगे। आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी मेरे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो आप मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें।